नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चिन्मय Chinmay Gaur और आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं बांसुरी के इस नए लेसन में। पिछले लेसन में हमने सीखा था कि आपको आपकी बांसुरी का स्केल कैसे पहचानना है और कैसे वो दो तरीके हैं, वो क्या दो तरीके हैं जिनसे आपको आपकी flute ट्यून करनी है, सही ट्यूनिंग करनी है। आज हम सीखने वाले हैं कि आपको आपकी flute तानपुरे के साथ कैसे सही ट्यून करनी है, तानपुरे के साथ कैसे बजाना है। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए लेसन को शुरू कर देते हैं।
दोस्तों, लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें जिससे मेरे वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए।
तो दोस्तों आज हम लेसन में चार बातें सीखने वाले हैं। सबसे पहले तानपुरे का संगीत में रोल क्या होता है, दूसरी बात आपको आपकी बांसुरी कैसे ट्यून करनी है, तानपुरे के साथ कैसे बजानी है, तीसरी बात आप क्या-क्या प्रॉब्लम फेस करोगे या कर रहे हो उसका सॉल्यूशन क्या है, और चौथी बात कि आपको रियाज कैसे करना है, इसका रोज सही तरीके से कैसे रियाज करना है। तो आइए सबसे पहले जानते हैं ये taanpura क्या होता है। तानपुरे का काम ये है कि वो आपको सही फ्रीक्वेंसी देता है आपके इंस्ट्रूमेंट को ट्यून करने में, ताकि पूरे कार्यक्रम के दौरान आप बिल्कुल सही सुर में रहकर बजाएं और बहुत ही सुरमय मधुर वातावरण बन जाए। तो ये तानपुरे का बहुत बड़ा काम है। अगर आपको और भी डिटेल जानकारी चाहिए तो ऊपर आई बटन पे जाइए, मैंने खुद ने ब्लॉग्स लिखे हैं, बहुत डिटेल में जानकारी दी है तानपुरे पर, और भी देता रहूँगा। जाइए, देखिए, पढ़िए, कमेंट करिए। अब दोस्तों इस पिक्चर में आप देख सकते हैं पीछे कि कैसे taanpura बजता है, कैसा दिखता है। अक्सर एक कलाकार जब कुछ परफॉर्म कर रहा होता है, गाता है, flute प्ले करता है, तो उसके साथ एक तबला प्लेयर रहता है और एक taanpura प्लेयर रहता है, जो इतने बड़े इंस्ट्रूमेंट को पकड़ता है, उसमें लंबी नेक होती है और उसको ऐसे करके बजाता रहता है। तो ये इंस्ट्रूमेंट taanpura है। घबराइए मत, आपको ये इंस्ट्रूमेंट नहीं खरीदना, ये इंस्ट्रूमेंट तो आपकी जेब में पड़ा हुआ है। कैसे समझाता हूँ दोस्तों। करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल में या अपनी डिवाइस में तानपुरे की एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। तो फिलहाल आप यहाँ पे देखिएगा स्क्रीन पर, मैंने taanpura ड्रॉइड नाम की एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड कर ली है। बहुत सारी एप्लीकेशन है, जो भी आपको सही लगे आप कर सकते हैं। मैं taanpura ड्रॉइड इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये फ्री है, इजी टू यूज़ है। taanpura ड्रॉइड को इंस्टॉल करने के बाद इसमें पांच ऑप्शन आएंगे। पहला ऑप्शन क्या रहेगा, वो होगा फर्स्ट स्ट्रिंग का। उसको खोलेंगे तो लिखा हुआ आएगा कि सा, कोमल रे, रे, कोमल गा। अगर आपको सुरों की जानकारी नहीं है, जानकारी चाहिए तो आई बटन पे जाइए, सीखिए, समझिए, कमेंट करिए, फिर यहाँ पे आइए।
दोस्तों दूसरा ऑप्शन जो आएगा वो आएगा पिच का ऑप्शन। ये पिच का ऑप्शन क्या है? हमने पहले वाले लेसन में सीखा था कि आपकी बांसुरी का सही स्केल, सही पिच कैसे फाइंड आउट करना है। कभी-कभी गलत लिखा होता है लोकल फ्लूट्स में, तो एक बार वो लेसन देखो, समझो, अपनी flute का सही स्केल फाइंड करो और फिर यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। तीसरा ऑप्शन क्या है? वो है पिच सेमी का। उसको हमको फिलहाल जीरो करना है, आगे उसका यूज बताऊंगा, समझाऊंगा मैं। चौथा ऑप्शन क्या है? वो है स्पीड का, टेम्पो का। स्पीड आपको मीडियम से कम रखनी है। पांचवा ऑप्शन क्या है? वो है वॉल्यूम का। वॉल्यूम ऐसी रखनी है कि ताकि आपको सही सुर आपके कान में जाए, दूसरों को डिस्टर्ब ना हो और आप भी इंजॉय करें। होता क्या है ना, हम flute प्ले करते हैं तानपुरे के साथ, taanpura बजता रहता है, हमको मैच करना होता है। इसमें दिखता कुछ नहीं है, आपको सुन के ही फाइंड आउट करना पड़ता है, सुन के ही इंजॉय करना पड़ता है। तो जहां पे लग रहा है कि बेस्ट कॉम्बिनेशन आ रहा है, बेस्ट हार्मोनी आ रही है, वहां उसको एंजॉय करना है। वही आपका सही सुर है, वही सही तरीका है। देखना कुछ नहीं है, यहाँ सब हम कान से ही देखते हैं, आंख बंद करके एंजॉय करना है। अब छोटा सा हम एक गेम खेलते हैं। आपको तीन ऑप्शन दे रहा हूं, आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है कि सबसे परफेक्ट कॉम्बिनेशन क्या था जो आपको सुनने में सबसे मीठा लग रहा है, सबसे अच्छा लग रहा है। पहला कॉम्बिनेशन, दूसरा कॉम्बिनेशन, तीसरा कॉम्बिनेशन। तो कमेंट सेक्शन में लिखना, जिसका सही आंसर आएगा इसका मतलब यह है कि उसको सुर का सेंस है, और जिसका सही नहीं आएगा कोई ना, प्रैक्टिस करते रहोगे, समझते रहोगे तो आ जाएगा, चिंता मत करना, मैं हूं ना। दोस्तों फिलहाल मैं आपको ट्यूनर और taanpura दोनों के साथ समझा रहा हूं ताकि आपको समझ में आ जाए, लेकिन ऐसे आपको प्रैक्टिस नहीं करना, आपको प्रैक्टिस तो केवल taanpura और flute के साथ करना है। आपको अपने कानों से मैच करना है साउंड को कि कौन सा बेस्ट ऑप्शन आ रहा है, है ना। लेकिन समझाने के लिए फिलहाल मैं ट्यूनर का हेल्प ले रहा हूं ताकि आप समझ पाओ कि कैसे साउंड चढ़ रहा है, कैसे उतर रहा है, कैसे सेंटर में आ रहा है, सही आ रहा है, है ना। तो वो सही का साउंड क्या होता है।
तो दोस्तों देखा आपने मैंने कैसे अपने सा को ट्यून किया और वो सही जगह पकड़ के मैंने अपनी बांसुरी को होल्ड कर दिया वहाँ पे, और उसी को मुझे ध्यान रखना है कि ये साउंड परफेक्ट निकल रहा है। दो तरीके मैंने पिछले लेसन में सिखाए हैं, वो देखो, समझो, उसकी अच्छे से प्रैक्टिस करो, तभी ये समझ में आएगा। दोस्तों ये सब करते करते आपको दो प्रॉब्लम्स आएगी और उनका सॉल्यूशन क्या है वो भी बता देता हूँ। पहली प्रॉब्लम क्या है कि हो सकता है अगर आप बिगनर हो तो आपको कुछ समझ में ही ना आए कि तानपुरे से ये क्या अजीब सी आवाज़ निकल रही है, कैसे बांसुरी के साथ मैच करना है, होता है। उसका सॉल्यूशन क्या है? आंख बंद करना, गहरी सांस लेना, लंबी फूंक मारना, पहले बांसुरी को नीचे फोल्ड करके, आपकी तरफ फोल्ड करके, फिर दूसरे ऑप्शन में आगे लाना, फिर और ऐसे अलग-अलग एक्सपेरिमेंट करना, ट्राई करना, तो भी समझ में ना आए तो फिर खुद का रिकॉर्ड करना, है ना। एक दिन में नहीं होगा, रोज प्रैक्टिस करते रहोगे तो आपके कान डेवलप होते जाएंगे, मैच्योर होते जाएंगे। समय लगता है, तभी तो कहता हूँ पेशेंस चाहिए, पेशेंस। दूसरी प्रॉब्लम, दूसरी प्रॉब्लम ये आ सकती है कि हो सकता है कि आपकी बांसुरी सही से ट्यून्ड ना हो, वो सही से बनी हुई ना हो। जो अच्छे flute मेकर्स की वेल ट्यून्ड flute रहती है, उनका जो सा है उसका आवाज़ उस मीटर के आसपास ही आता है। हाँ, मौसम से चढ़ता है उतरता है वो बात अलग है, लेकिन अगर आपका flute सही से ट्यून्ड ही नहीं है या इन केस मौसम से बहुत चढ़ गया है और उस मीटर के अंदर, ट्यूनर के अंदर बहुत आगे आ रहा है या फिर उतर गया है तो नीचे आ रहा है, उस केस में आपको पिच सेमी का यूज़ करना है, जो हमारा तीसरा ऑप्शन था taanpura ड्रॉइड के अंदर। अगर मान लो आपका सुर उतरा हुआ है, आपने पूरा प्रयास कर लिया, flute को आगे फोल्ड किया उसको सेंटर में लाने के लिए, तो भी नहीं आ पा रहा, उस केस में क्या करना है? देखो, अगर आप ज़्यादा उसको फोल्ड करोगे तो आवाज़ फट जाएगी। फोल्ड भी लिमिट में रह के करना है, भले पीछे हो या आगे हो, ये बात का ध्यान रखना। अब होगा क्या कि आपको पिच सेमी को फिर कम कर देना है, मतलब हमने हल्की सी फ्रिक्वेंसीज को कम कर दिया। अगर 330 हर्ट्ज में या 329 मेरा मिडिल सा आ रहा है मेरी flute का, मेरी flute के स्केल का, मैंने पिच सेमी को मान लो माइनस फिफ्टीन कर दिया तो वो 329 से गिर के माइनस फिफ्टीन पे आ जाएगा, है ना। या अगर माइनस टेन किया तो वो 319 पे आ जाएगा, ऐसे वो नीचे आ जाएगा। समझ में आ रही है ना बात? 319 पे आ जाएगा, 315 पे आ जाएगा। फिर हम इजीली हमारी, अ, अनट्यून्ड flute को भी उस पर ट्यून कर सकते हैं। लेकिन फिर ये और समस्या आ सकती है कि अगर आपकी flute एकदम ही बेसुरी है, बिल्कुल, अ, फर्जी किस्म की flute है, तो हो सकता है कि सा के बाद दूसरे स्वरों में भी आपको दिक्कत आए। लेकिन जो अच्छी फ्लूट्स रहती है, जो अच्छी क्वालिटी की फ्लूट्स होती है, उनमें सा अगर ट्यून्ड है तो लगभग हर स्व-, हर स्वर जो है वो ठीक-ठाक ट्यून्ड रहता है, उसमें हमको कम मेहनत करनी पड़ती है।
फिर हम और डिटेलिंग में श्रुतियों में जाते हैं। हम सुर के अंदर इतना मेजरली हम सुर में स्ट्रगल नहीं करते, लेकिन जो लोकल फ्लूट्स होती है अगर वो सही से नहीं बनी, सुर बहुत ही बेकार है उसके, है ना, तो उसमें फिर सा के अलावा दूसरे स्वरों के अंदर भी गड़बड़ होती है। वैसे होता क्या है कि हर सुर सा से कनेक्ट होता है, तो अगर आपकी flute में सा सही से बना हुआ है, है ना, तो बाकी के स्वर सही निकलेंगे। इस बात का भी ध्यान रखना। दोस्तों फेसबुक इंस्टाग्राम पे आओ, मेरे फेसबुक पेज पे जाओ, वहाँ पे मुझसे जुड़ो। क्यों जुड़ना है? ताकि मेरी अपडेट्स आपको मिल पाए। मैं जब भी लाइव आता हूँ तो मैं आने से पहले दोनों जगह इन्फॉर्म कर देता हूँ कि भाई मैं इस तारीख को इतने बजे लाइव आने वाला हूँ, तो आप उपस्थित रहो, हम लोग बातचीत कर पाए, है ना, आप सवाल पूछ पाओ, आपके डाउट्स क्लियर हो पाए, ठीक है ना। तो फेसबुक पेज पे, इंस्टाग्राम पेज पे, मेरी वेबसाइट पे जाओ, सीखो, खूब सीखो। तो दोस्तों हमेशा की तरह मैं जो कहता हूँ वो आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है, पूरी मस्ती के साथ, जोश के साथ, कि मस्त रहे, मुस्कुराते रहे, मेरे इन covers को मिलियंस तक पहुंचाए, ये आपकी जिम्मेदारी है, मेरी जिम्मेदारी आपको अच्छा सा पढ़ाना है। तो मस्त रहे, मुस्कुराते रहे। जय हिंद और जय भारत।